तो दोस्तों अगर आप भी एक अपना वेबसाइट बनाना चाहते हैं और वो भी बिल्कुल फ्री में तो दोस्तों आप लोगों ने ये वीडियो बिल्कुल सही बलेगी और दोस्तों जब भी आप यूट्यूब पर सर्च करते हैं के हाउ टू क्रियेट फ्री वेबसाइट आपको इस तरह के हजारों वीडियो मिल जाते हैं तो दोस्तों मैं आपको यहाँ पर दावे के साथ कह सकता हूँ आप यह सारे वीडियोस भी अगर देख लेते हैं तब भी जाके आप अपना एक free website बिल्कुल भी नहीं बना सकते free domain के साथ और free hosting के साथ अगर आप इन वीडियोस को देखकर अपना एक website बना सकते हैं बना लेते हैं तो आएए मेरे चैनल पर आकर मुझे unsubscribe कर दीजिए आप नहीं बना सकते हैं मैं इसलिए कह रहा हूँ ये वीडियोस मैंने बहुत सी देखी जिनको देखकर मैंने एक भी free website नहीं बना पाया लेकिन दोस्तों आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप कैसे एक अपना professional website बना सकते हैं free domain के साथ और आपको hosting भी बिल्कुल free मिलेगी जो की hosting होगी वो unlimited होगी bandwidth वित्वाखरा जो भी होता है वो सारा का सारा आपको unlimited मिलेगा लेकिन दोस्तों मैं आपको एक यहाँ पर बात clear कर देना चाहता हूँ मैं आपका time waste नहीं करवाना चाहता जब भी बात आती है दोस्तों domain की तो दोस्तों लाजमी है कि आपको .com.net.us.in ऐसे domains तो free में बिल्कुल भी नहीं मिलेंगे फिर भी अगर आपको एक website चाहिए अगर आप अपना website बनाना ही चाहते हैं तो दोस्तों आपको free website बन जाएगा वो भी एक professional website मैं आपको यहाँ पर बनाना सिखाऊँगा जो कि दोस्तों बिल्कुल ही बिल्कुल free होता है आपको ना कोई चीज़ पर चेस करने की ज़ुरूत होगी ना hosting ना domain ना कुछ सारा का सारा free में मैं आपको एक website बनाना सिखा दूँगा वो भी एक आपके अपने domain के साथ दोस्तों काफी लोगों के पास PCL laptop नहीं होता बट website बनाना चाहते हैं बट वो लोग समझते हैं के PCL laptop के बिना website बनाना मुश्किल है website नहीं बना सकते हैं बट आप लोग घलत हो आप phone से भी एक professional website बना सकते हो चलिए वीडियो को start करते हैं वेट वीडियो को start करने से पहले दोस्तों वीडियो को skip करते हुए मत देखिए प्लीज समझ नहीं आईगी और फिर नीचे comment करोगे प्लीज बिना skip किया देखिए अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगती है तो इस वीडियो को like ज़रूर करिए तो चलिए वीडियो को start करते हैं तो सबसे पहले हम यहाँ पर domain को register करते हैं तो इसके लिए आपको अपना browser open करना है और एक website पर जाना है जिसका नाम है फ्रीनॉम तो आपको URL में type करना होगा फ्रीनॉम.com और आपको इस वाली website पर चले जाना है और जैसे ही आप इस site पर आ जाते हैं तो आपको simply sign in के button पर click करके आपको इसमें account बनाना होगा मेरा account अलरेडी बना हुआ है तो मैं इसमें login कर लेता हूँ आप इसमें account बनाने लीजिए गूगल के तो भी आप यहां से account बना सकते हैं तो अब मैं इसमें login कर लेता हूँ तो जैसा ही आप इस site में login कर लेते हो तो आप यहां पर देख सकते है find your new domain तो आपको यहां पर वो टैप करना होगा जो आपको domain चाहिए अगर आपका कोई website है तो उसका नाम आपको मतलब जो आपको domain चाहिए वो आपको यहां पर टैप करना होगा तो मैं यहां से कुछ भी टैप कर लेता हूँ मैं यहां पर टैप करूँगा all information तो और मैं यहां से टैप कर देता हूँ और टैप कर देने के बाद आपको just simply check availability पर टैप कर देना है और जैसा ही check availability पर टैप करते हैं तो आपको यहां पर सारे available domains मिल जाते हैं आप यहां पर देख सकते हैं .tk.ma.ga तो मैं recommend करूँगा आपको कि आप यहां से GA को select करें क्योंकि GA जल्दी अप्रूफ हो जाता है .tk.ml शायद थोड़ा time लेते हैं तो आपको यहां से GA को select करना है तो आपको यहां पर get it note दिख रहा होगा तो आपको just simply वहां पर click करना है और click करने के बाद scroll up करके वहां पर एक check out होगा आपको check out पे click कर देना है और जैसा ही आप check out करते हैं तो आप यहां पर देख सेते हैं इस तरह से आपको interference मिलेगा आपको यहां पर create पूछा जाएगा तो आपको यहांपर 12 months to select करने के बाद continue कर देना है और आप जैसा ही continue करते हैं तो यहां पर आपको एक और बार आपको यहां पर confirmation पूछेगा तो आपको अपनी Gmail या फिर अपने account में एक बार फिर से login कर लेना होगा confirmation कर देना होगा और जैसा ही आप यहां पर continue कर देते हैं तो आप यहां पर देख सकते हैं आपको यहां पर एक फार्म दिया जाएगा जिसमें आपको अपनी details देनी होगी तो आपको just simply यहां से पूरा फिल कर देना है आपको यहां पर कुछ भी लिख देना है company name यानि के अपना site name लिख दीजिए अपना नाम लिख दीजिए zip code आपका जो भी यहां पर details आपसे पूछी जाएगी वो आपको यहां पर फिल कर देना है और आप यहां पर सारी details फिल कर देने के बाद terms and condition को चकमक देखकर यानि के टिक देखकर आपको complete order कर देना है और जैसा ही आप यहां पर complete order करते हैं तो आप यहां पर देख सकते हैं order confirmation यानि कि आपको जो domain है वो अब register हो गया है तो आपको इस page को ऐसा ही छोड़ देना है अब आपको register करनी होगी अपनी hosting तो आपको दूसरे site पर ज जाना है और जैसे ही आप इस site पर आ जाते हैं तो आप यहां पर देख सकते हैं इस site का interference आपको यहां पर दिख रहा होगा professional free hosting और जैसे कि मैंने आपको यहां पर बताया unlimited hosting आपको मिलेगी आप यहां पर देख सकते हैं unlimited disk space, unlimited bandwidth यह सारा का सारा आपको unlimited मिलेगा तो आपको इ तो आप जैसा ही रेजिस्सर कर लेते हैं, तो आप यहां पर देख सकते हैं, Please Active Your Account, तो आपको यह कह रहा है, आपको अपने Gmail को verify करने को, तो आप अपने Gmail अकौन पर जाईए, आपको एक email आईगा वहाँ पर तो आपको उस mail पर click करके, I mean उस link पर click करके अपने account को verify कर लेना ह और उसके बाद आप जैसे ही इस account में वापिस verify होकर आ जाते हो तो आप देख सकते हो आपको यहाँ पर एक option extra मिल रहा है कि create new account तो आपको just simply create new account को click करना है जैसे ही आप click करते हैं तो आपको यहाँ पर देख सकते हैं create new website तो आपको यहाँ पर अपने वेबसाइट का नाम देना है आपको यहाँ पर एक अपना अकाउंट बनाना है तो आपको जो भी अपने वेबसाइट का नाम देना है वो आप दे दीजिए आप यहाँ पर जो अभी आपने डॉमेंट रेजिस्टर किया था आप वहाँ पर देना है और उसके बाद आपको just simply right पर click कर देना है और जैसे ही आप यहां से okay कर देते हैं तो आप यहां देख सकते हैं आपका account जो है वो ready हो चुका है तो यहां पर जो green color का आपको manage दिख रहा है आपको उस पर click करना है और जैसे ही आप वहां पर click करते हैं तो आप यहां प कोंटोर्ल पैनल पर आ जाते हैं आपको यहां पर इतने सारे औप्शन मिल जाते हैं तो आपको यहां पर एक mice combination होगा पार्प दोमेश्ट तो आपको वह ढूरा थोड़ने के बाहद वह पार्फ डोमेश्ट मिल जाया है तो उसे आपको select कर लेना है और जैसा ही आप park domain पर click कर देते हैं तो आपको यहाँ पर इस तरह का interference मिलेगा आप यहाँ पर देख सकते हैं domain must be registered with a valid register before they can be parked तो आपको just simply यहाँ से यह copy करना है जो मैं यहाँ से copy कर रहा हूँ आप देख लीजिए आपको यह copy कर लेना है और copy कर लेने के बाद अभी जो आपने domain register किया था आपको domain के site पर जाना है याने के free norm पर जाना है और free norm पर जाने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं अपने domain के पास एक manage domain जोगी है आपको उस पर click करना है और जैसा ही learner finance domain पर घिक कर देते हम तो आप देख सकते हम Management tool तूपको वहाँ पर उस पर चिलिच करना है और उस पर चिलिक करने के बाद name servers तो आपको just name server पर क्लिक करना है और यहाँ पर use custom name servers जो है आपको उससे select कर लेना है और उसे select कर लेने के बाद अभी जो आपने वहाँ से copy किया था उसे आपको first name server में paste कर देना है और उसी तरह से जो आपने copy किया है वो सारे name servers में paste कर दीजिए और कर देने के बाद 1,2,3,4 जो है serial voice आपको खली 1,2,3 जो number है वो आपको change कर लेना है आप screen पर देख सकते हैं मैं यहाँ पर एक screenshot छोड़ रहा हूँ जैसा यह fill है आपको वैसे ही सारे name servers में fill कर देना है और फिल कर देने के बाद आपका जो domain है आपको उसे एक बार select I mean copy कर लेना है और कॉपी कर लेने के बाद य confidently यहाँ पर परक डोमेन में आपको वो पेस कर देना है और पेस कर देने के बाद add पर डोमेन पर आपको क्लिक कर देना है और जैसे ही आप add परक डोमेन पर क्लिक कर देती हैं आप यहाँ पर देख सकते हैं Congratulations, you have now added a new domain to your control panel तो आपको just simply यहाँ पर क्लिक करके control पैनल पर फिर से आ जाना है और आने के बाद आपको इस बार यहाँ पर ढूंड़ना है softwareglues app installer एक इस तरह का option होगा वहाँ पर तो आपको उसे ढूंडना है और उसे ढूंड कर उस पर क्लिक कर देना है और जैसा ही वह open हो जाता है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर कोई भी खलती नहीं करनी है जो मैं आपको यहाँ पर कहूंगा आपको वही यहाँ पर रखना होगा तो जो यह protocol है उसको आप HTTP ही रहने दीजिये नीचे आप आपकर यहाँ पर डॉमिन पर टैप करके अभी आपने जो डॉमिन रेजिस्टर किया था जो .ga है आपको वो सेलेक करना है और वो सेलेक करने के बाद आपको नीचे जो WP दिख़ा है उसे एरेस कर देना है हटा देना है अगर वो आप नहीं हटा होगे तो आपके साइट के डॉमिन के बाद slash WP जब तक ना टाइप करें आपका साइट आएगा नहीं तो आपको उसे हटा देना है और हटा देने के बाद यहाँ पर नीचे माई ब्लॉग में आप अपने वेबसाइट का नाम लिख सकते हैं और डिस्क्रिप्शन में आप कुछ भी लिख स सके आपके साइट में और वो कर देने के बाद आपको सिंप्ली स्क्रोल ओन कर देना है और करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं इंस्टॉल आपको इंस्टॉल पर क्लिक करना है और जैसे ही आप इंस्टॉल पर क्लिक करते हैं तो यह जो वर्डप्रेस की मेंस और जैसा ही आप उस पर क्लिक करते हैं आप देख सकते हैं यह रहा आपका साइट जो की बनके रडी हो चुका है और जो यह दूसरा URL है वो है आपके साइट का अड्मिन URL अब वो URL टाइप करके आप अपने साइट के अड्मिन पैनल में लॉग इन हो सकते हैं और वहां से आपका साइट बनकर रडी हो चुका है तो दोस्तों कैसी लगी आपको यह वीडियो दोस्तों आपकी वेबसाइट तो बन गई बस अब आपको अपने वेबसाइट पर काम करना होगा आर्टिकल्स लिखिए SEO करिए राइंक करिए सर्च में लाइए ट्राफिक लाइए और पूब अर्निंग करिए यह सब आपको आता है तो दोस्तों अच्छी बात है अगर नहीं तो नीचे कॉमेंट करिए मैं इसके भी टिटोरियल्स आपको दूंगा अगर ज्यादा लोग पूसते हैं तो तो बस उमीद है दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आई होगी अग अगर आप नए हो हमारे चैनल पर तो सब्सक्राइब जरूर करें ताकि ऐसी कोई इंटरस्टिंग वीडियो आप मिस्ट ना कर दें तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में इस वीडियो को देखने के लिए शुक्रिया बबाई